ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer KM. सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। कल 7 जनवरी 2022 कैसा बीतेगा मेष से लेकर मीन लगन वाले जातकों का, आइए हम इस वीडियो में समझते हैं। वीडियो को प्रारंभ करूं उससे पहले आपके दो प्रश्न। पहला प्रश्न पूछा गया है, अगर जन्म कुंडली में बुध ग्रह कमजोर हो तो क्या करना चाहिए? देखिए, अगर आपको अपनी कुंडली नहीं पता है तो भी आप ये जान सकते हैं कि आपकी कुंडली का बुध ग्रह अच्छा है या खराब है। बुध ग्रह जो होता है कम्युनिकेशन पावर को बताता है, आप कितना अच्छा किसी के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। That gives the result is given by Mercury planet only. तो यहाँ पर बुध के द्वारा ही ये परिणाम आता है। और बुध जो होता है वाणी का कारक होता है, द्वितीय भाव का कारक होता है और साथ में स्किन का भी कारक होता है। जितने लोग भी कम्युनिकेशन फील्ड में काम करते हैं उनका बुध बहुत अच्छा होगा। जिन जितने लोग भी अकाउंटिंग का काम करते हैं, बैंकिंग फाइनेंस से रिलेटेड काम करते हैं, उनका भी बुध सामान्यतः अच्छा रहता है। अगर आपकी कुंडली में बुध कमज़ोर है तो निश्चित रूप से चर्म रोग होने की संभावना ज़्यादा हो सकती है, बच्चों को ऑटिज्म की प्रॉब्लम हो सकती है और साथ में बोलने में कई बार परेशानियों का भी आप अनुभव कर सकते हैं। ये बुध के कमज़ोर होने का लक्षण होता है। जन्म कुंडली में अगर बुध कमज़ोर हो तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो बुधवार को आपको फास्ट रहना चाहिए। सूर्योदय से सूर्यास्त तक अगर आप फास्ट रखते हैं तो आपके लिए ये बुध एक अच्छा परिणाम दे सकता है। और दूसरा, अगर आपकी कुंडली में ग्रहों की स्थिति क्या बन रही है उसके हिसाब से रत्नों को भी यहाँ पर धारण कर लेना चाहिए, जिससे कि बुध ग्रह आपका अच्छा है या नहीं है वो उसको कैसे सही किया जा सके वो उपाय कर सकते हैं। इसके अलावा गणेश जी की जितनी आराधना करेंगे उससे भी बुध ग्रह सही हो जाता है। संतान सुख में कौन सा ग्रह बाधक होता है, ये दूसरा प्रश्न है। देखिए, संतान सुख उनको नहीं मिल पाता है जिनके पंचम स्थान पर किसी भी सेपरेटिंग ग्रह की अकेले दृष्टि होती है। अगर किसी की कुंडली में पंचम भाव में सपोज कीजिए केवल सूर्य बैठा हो तो बहुत ऐसी कंडीशन बनेगी जिसमें संतान ना होने की कंडीशन होगी। लेकिन हमें तीन चीज़ों को देखना पड़ता है। एक तो लगन लग्नेश की स्थिति देखनी पड़ती है, पंचम पंचमेश की स्थिति देखनी पड़ती है और पंचम का जो कारक होता है देवगुरु बृहस्पति, उसकी भी स्थिति को देखकर हम बता सकते हैं। कोई भी पृथककारी ग्रह अगर पंचम में बैठता है, एजुकेशन भी पूरा नहीं कराने देता है, साथ में संतान के होने में देरी भी कर सकता है, विलंब कर सकता है या नहीं होने का योग भी बना सकता है।
तो अगर आप उपाय करते हैं सही तरीके से तो संतान से रिलेटेड सुख जो नहीं मिला है वो सुख आपको मिल सकता है और ये कुंडली के विश्लेषण के बाद ही पता पूर्ण तरीके से चल सकता है। लेकिन संतान सुख में बाधक जो ग्रह होते हैं वो सेपरेटिंग टेंडेंसी के होते हैं। अब हम बात करते हैं, देखिए कल चंद्रमा जो रहेंगे कुंभ राशि में रहेंगे, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में चंद्रमा का गोचर होगा और शुक्ल पक्ष जो रहेगा वो पंचमी स्टार्ट हो जाएगा कल। और पंचमी कब रहेगा ये सब कुछ आपको डिस्प्ले में नीचे आ, हम लोग दिखाई देते हैं, ऑलरेडी पूरा ए टू जेड आपको मिल जाता है। फिलहाल हम बात करेंगे कल का राशिफल मेष से लेकर मीन लगन वाले जातकों का कैसा बीतेगा। सबसे पहले देखें तो चंद्रमा की जो उपस्थिति रहेगी पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में रहने के कारण, बृहस्पति के नक्षत्र में रहने के कारण चंद्रमा पावरफुल रहेगा और चंद्रमा पावरफुल रहेगा तो आपको अच्छे परिणाम देगा। मेष लगन की बात किया जाए तो मेष लगन में कल का जो दिन रहेगा आय के साधन के लिए अति उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य के प्रति कुछ सचेत रहने की ज़रूरत अभी भी हो सकती है। स्किन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाए और भाग्य साथ ना दे, ये भी बहुत संभावना ऐसा बन रहा है। लेकिन दो चीज़ें यहाँ पर अभी भी महत्वपूर्ण है। गोचर में मंगल और केतु का अष्टम में बैठना अभी भी अकस्मात दुर्घटनाएं करा सकता है। वाहन चलाते समय बार बार रिपीट कर रहा हूँ, आपको सावधानी बरतनी ही चाहिए, नहीं तो चोट चपेट लगने की घटनाएं हो सकती हैं। कल घर से बाहर निकलिए तो लाल चंदन का टीका लगाकर ही अगर बाहर निकलते हैं तो अच्छा रहेगा। वृषभ लगन के लिए बात करें तो वृषभ लगन के लिए जो कल का दिन होगा वो आपके लिए एक मिश्रित परिणाम देगा। चंद्रमा लगन से दशम में गोचर करेंगे और लगन से दशम में गोचर करने के परिणाम स्वरूप यहाँ पर आपको कर्म और व्यवसाय में एक आत्मविश्वास भी उत्पन्न करा देंगे और दूसरा आपके माता के साथ जो संबंध परेशान या खराब हो गए थे वो संबंध आपके मधुर हो जाएंगे। लेकिन अभी भी परिवार में विवाद की स्थिति रहेगी, शरीर में आलस्यता ज़्यादा रहेगी और इस समय कल के दिन मित्र और रिश्तेदारों से सावधान रहिएगा, किसी प्रकार की परेशानियां वही उत्पन्न करा सकते हैं। दूरसंचार माध्यमों से अंत में शाम को पाँच बजे के बाद कुछ अच्छे समाचार आते हुए दिखाई देंगे। मिथुन लगन की बात किया जाए तो मिथुन लगन में चंद्रमा की उपस्थिति लगन से नवम भाव में होगी, बृहस्पति के साथ बैठेंगे, बृहस्पति के नक्षत्र में रहेंगे, अति उत्तम रहेगा। मान पद प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी और शत्रु इस समय आपके आपको हानि पहुंचाने की कोशिश करेंगे लेकिन वो पहुंचा नहीं पाएंगे। गोचर इतना सही आपके लिए अभी चल रहा है कि बहुत ज़्यादा परेशानी आपके लिए नहीं है, लेकिन आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में गिरावट अभी भी चार्ट में दिखाई दे रहा है। जो लोग शिक्षा के लिए काफ़ी दिनों से प्रयासरत हैं उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए, कल उसका श्री गणेश आप कर सकते हैं, उद्घाटन कर सकते हैं और साथ में आय के स्रोत भी आपके कल के दिन बढ़ेंगे। किसी प्रकार की कोई नकारात्मक चीज़ें नहीं देख पा रहा हूँ, लेकिन जिनके लीवर फैटी है उनके लीवर में किसी प्रकार की इन्फेक्शन और बढ़ने की संभावना कल के दिन दिख रहा है। कर्क लगन की बात किया जाए तो कर्क लगन में चंद्रमा लगन से अष्टम में रहेंगे। अकस्मात कोई संकट, अकस्मात अननोन फियर जो होता है वो आपके शरीर में हमेशा रहेगा और ये चीज़ आपको काफ़ी परेशान कर सकता है। कोई भी बड़ा डिसीज़न लेना हो तो कल डिसीज़न नहीं लेना चाहिए और साथ में आपका आत्मबल जो होगा वो थोड़ा सा कमज़ोर हो सकता है कल के दिन, इसलिए आपको ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करने के बाद ही कोई कार्य करना चाहिए। कोशिश कीजिए कि कल शिव मंदिर में जाइए और वहाँ पर आपको शिवलिंग पर जल अर्पित भी करना चाहिए और मित्र रिश्तेदार आपके लिए लाभप्रद रहेंगे कल के दिन में। किसी प्रकार के रुके हुए कार्य की पूर्ति भी होगी, लेकिन गले में इन्फेक्शन होना अभी भी कंटिन्यू रहेगा। सिंह लगन की बात किया जाए तो सिंह लगन में कल का जो दिन रहेगा चंद्रमा लगन से सप्तम स्थान पर रहेंगे। सप्तम स्थान का जो चंद्रमा बृहस्पति के साथ पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में रहेगा तो आपके लिए दैनिक रोजगार के साधन बढ़ाने की पूरी कोशिश करेगा। इस समय जीवन साथी के साथ संबंध जो होंगे मधुर हो जाएंगे, लेकिन अभी भी जो गोचर में दिख रहा है आपके प्रेम प्रसंग में किसी प्रकार का कोई विराम लग सकता है या किसी प्रकार का डिस्प्यूट हो सकता है। भाग्य आपका साथ देगा, शेयर सट्टा लॉटरी से लाभान्वित रहेंगे और माता के स्वास्थ्य में अकस्मात गिरावट होना आपको परेशान करेगा। कल के दिन जिनको उच्च रक्तचाप की बीमारी है या मतलब हाई ब्लड प्रेशर हो या लो ब्लड प्रेशर हो, इसकी अगर बीमारी हो तो आपको बेहद सावधानी बरतना चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी परेशानी कल के दिन आपको देखने को मिल सकती है। कन्या लगन की बात किया जाए तो कन्या लगन में कल का जो दिन रहेगा वो काफ़ी मिश्रित परिणाम देने वाला है। स्वास्थ्य के प्रति सचेत तो बिल्कुल रहना है, स्वास्थ्य बहुत अच्छा कल के दिन आपका नहीं रहेगा, लेकिन आपके स्वास्थ्य के साथ साथ भाग्य का साथ भी कल नहीं मिल पाएगा, इसलिए शेयर सट्टा लॉटरी से दूर रहिएगा। और साथ में आपके अंदर का जो कॉन्फिडेंस था वो भी थोड़ा लैक कल के दिन हो सकता है। अच्छी चीज़ों में, पॉजिटिव चीज़ों में बात किया जाए तो दूर संचार माध्यमों से लाभान्वित होंगे। मित्र या रिश्तेदार आपको कुछ मदद कर सकते हैं यहाँ पर और उनकी सलाह ज़रूर लेकर ही कोई काम आप कल करें। और गणेश जी की आराधना अगर आप करते हैं तो कल के जितने भी संकट वाले काम हैं वो सारे संकट खत्म हो जाएंगे और कल का दिन भी अच्छा बीतेगा। वृश्चिक तुला लगन की बात किया जाए तो तुला लगन में कल का दिन चंद्रमा लगन से पंचम स्थान पर रहेंगे और ये चंद्रमा लगन से पंचम स्थान का जो चंद्रमा है वो आपके लिए अच्छा परिणाम देगा। एक तो मानसिक सुख जो था वो आपको प्राप्त होगा, मानसिक विकार खत्म हो जाएंगे और अध्यात्म की तरफ आपका झुकाव बहुत ही से बढ़ेगा। इस समय ससुराल पक्ष से भी आप लाभान्वित होंगे और रुके हुए कई कार्य आपके पूरे हो सकते हैं। धन के लेन देन में सावधानी बरते, बिना किसी के सलाह लिए हुए आप किसी बड़े डॉक्यूमेंट पर साइन ना करें। किसी प्रकार के धोखे होने की संभावना भी कल के दिन मैं चेक कर पा रहा हूँ, लेकिन आय के साधन आपके कंटिन्यू बढ़ते रहेंगे। वृश्चिक लगन की बात किया जाए तो वृश्चिक लगन में कल का जो दिन रहने वाला है वो आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। लगन से चतुर्थ स्थान पर चंद्रमा रहेंगे तो थोड़ा सा परिवार में छोटे भाई बहनों को परेशानी होना आपके लिए थोड़ी चिंता का विषय बन जाएगा। और इनफैक्ट छोटे भाई बहन और बड़े भाई दोनों को कल के दिन थोड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन कार्य व्यवसाय के लिए कल का दिन अति उत्तम है। माता के स्वास्थ्य में जो गिरावट थी वो भी खत्म होगी और साथ में दैनिक रोजगार आपके जो आपने जितने भी प्रयास किए हुए हैं वो सभी सार्थक सिद्ध होंगे। भाग्य का साथ मिलेगा, शेयर सट्टा लॉटरी से भी लाभान्वित होंगे, लेकिन आपको कल वाहन चलाते समय सावधानी बरतना चाहिए। अकस्मात एक मेजर एक्सीडेंट होने की संभावना भी गोचर में बन रही है। धनु लगन की बात किया जाए तो धनु लगन में चंद्रमा की जो उपस्थिति है लगन से तृतीय स्थान पर रहेगी, तो आपके मान पद और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। कार्य क्षेत्र में भी पदोन्नति के योग कल पूर्ण तरीके से मैं देख पा रहा हूँ। जीवन साथी का आपको सहयोग मिलेगा और इसके अलावा अकस्मात अनचाही यात्राएं आपको करनी पड़ सकती है। यात्राएं करना इस समय उचित नहीं होगा। आप कोशिश कीजिए कि यात्राएं टाल दें। अगर फिर भी यात्रा करना पड़ जा रहा है तो आपको विष्णु भगवान की आराधना करने के बाद ही आपको करना चाहिए यात्रा, नहीं तो परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ अभी भी मतभेद जो रहेंगे वो किसी पॉइंट को लेकर बढ़ सकते हैं, लेकिन ओवरऑल जो दिन रहेगा वो आपका औसत से अच्छा कल का बीतने वाला है। मकर लगन की बात किया जाए तो मकर लगन में कल का जो दिन रहेगा वो श्रेष्ठ रहने वाला है। चंद्रमा धन स्थान पर जाएंगे, थोड़ा गले में परेशानी ज़रूर रहेगा, लेकिन जो लोग एजुकेशन फील्ड से जुड़ाव रखे हुए हैं उनके लिए कल का दिन बहुत अच्छा होने वाला है। कोई ऐसी सूचना आपको मिल सकती है एजुकेशन फील्ड से जो कि आपके लिए अच्छी हो और आपके पदोन्नति के योग भी यहाँ पर चार्ट में बन रहे हैं। भाग्य का पूर्ण रूप से सहयोग मिलेगा, लेकिन जल वाले क्षेत्र में मत जाइएगा। जल वाले क्षेत्र में जाने से जल दुर्घटना के योग भी बन रहे हैं। इस समय जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब होना आपके लिए परेशानी का कारण भी बन सकता है और किसी भी बात को जब आप कीजिए तो थोड़ा सा सोच समझ कर ही वार्तालाप करें, नहीं तो कुछ परेशानियां उत्पन्न हो सकती है। स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से कल का दिन अच्छा बीतेगा, केवल जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर कुछ परेशानियां उत्पन्न हो सकती है। कुंभ लगन की बात किया जाए तो कुंभ लगन में कल का दिन अच्छा बीतने वाला है। सबसे पहला चीज़ तो आपके कार्य स्थल पर जो आपको डिस्प्यूट पहले से चल रहे थे वो डिस्प्यूट अब ख़त्म होते हुए दिखाई देंगे। दूसरी बात, आपके आय के क्षेत्र में कुछ रुकावट होगा, लेकिन उस रुकावट को आप अपने मेहनत और पराक्रम के बल पर उसको परास्त कर पाइएगा और आय के साधन भी बढ़ जा बढ़ पाएंगे। मतलब जो आय के साधन होंगे वो आसानी से नहीं बढ़ेंगे, लेकिन आप मेहनत करेंगे तो आय के साधन में उन्नति होता हुआ दिखाई देगा आपको।
भाग्य का सहयोग कल नहीं मिल पाएगा, इसलिए शेयर सट्टा में अकस्मात एक बड़ा लॉस हो सकता है, थोड़ा सा दूरी बनाकर रहिए। और स्वास्थ्य को लेकर जो है कुछ स्किन से रिलेटेड चिंताएं हो सकती है, स्किन में कुछ इन्फेक्शन हो सकता है जो आपको परेशान कर सकता है। वार्तालाप करते समय अपने वाणी पर संयम रखें। मीन लगन की बात किया जाए, अंतिम लगन अर्थात मीन लगन के लिए, मीन लगन के लिए कल का जो दिन रहने वाला है अति उत्तम रहेगा। कार्य व्यवसाय में पदोन्नति के योग, कार्य व्यवसाय को लेकर कुछ रुके हुए कार्य की पूर्ति करना और भाग्य का पूर्ण रूप से सहयोग मिलना। हालांकि शरीर में थोड़ा आलस्यता रहेगी, लेकिन फिर भी आपको आलस्य को त्याग कर पूरे टारगेट आ, मतलब एक डिटेल बना लीजिए कि आपको क्या करना है और उसको पूरे जब तक वो ख़त्म नहीं हो जाए तब तक आप रुकिए नहीं। आय के साधन में किसी प्रकार के व्यवधान होने की संभावना भी मीन लगन में दिख रही है और बड़े भाई बहनों को किसी प्रकार के चोट चपेट लगने की इंडिकेशन भी चार्ट में दिखाई दे रहा है। जिनके लीवर फैटी हैं, जिनको एसिडिटी की परेशानी ज़्यादा रहती है, कल के दिन उधर संबंधित पीड़ाएं काफ़ी आपको परेशान कर सकती है। तो ये था पूरा मेष से लेकर मीन लगन वाले जातकों का कल अर्थात 7 जनवरी कैसा बीतेगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ astrologer KM SINHA. ओम नमः शिवाय।